स्टूडेंट्स, आज हम आपके हिंदी सब्जेक्ट का चैप्टर दस school ke ve din का बचा हुआ पार्ट पूरा करेंगे, समझेंगे। पिछली क्लास में हमने इसका आधा आधा पार्ट हमने समझा था और महात्मा गांधी जी की आत्मकथा है, मैंने आपको बताया था और उनके विवाह तक का पार्ट हमने समझ लिया था। अब हम उन आगे क्या क्या घटनाएँ घटती हैं उस उन घटनाओं पर हम नज़र डालेंगे, समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहली लाइन, महात्मा गांधी जी बोलते हैं कि एक भूल की सज़ा मैं आज तक पा रहा हूँ। पढ़ाई में अक्षर अच्छे होने की ज़रूरत नहीं, यह गलत विचार मेरे मन में इंग्लैंड जाने तक रहा। ठीक है, मतलब इनको अपनी भूल का एहसास हुआ और जो इनके मन में था कि अक्षर अच्छे होना मतलब राइटिंग अच्छी होना ज़रूरत नहीं है, यह इनके मन में गलत विचार था कि राइटिंग अच्छी होनी ज़रूरत नहीं है। तो यह विचार इनके मन में कब तक था? इंग्लैंड जाने तक। इसका मतलब है कि इंग्लैंड भी गए थे अपनी पढ़ाई लिखाई के लिए। आगे चलकर दूसरों के मोती जैसे अक्षर देखकर मैं बहुत पछताया। ठीक है, मैंने देखा कि अक्षर बुरे होना अपूर्ण शिक्षा की निशानी है। मतलब अगर आप अच्छे पढ़े लिखे हुए जाने जाते हो और पूर्ण शिक्षा आपके अंदर मानी जाए तो अच्छे दिमाग के साथ में, अच्छी याददाश्त के साथ में आपके लिखने की भी कला अच्छी होनी चाहिए, मतलब आपकी राइटिंग अच्छी होनी चाहिए। ठीक है, तभी आप पूर्ण माने जाएँगे। बाद में अब देखिए उन्होंने क्या किया, अपनी गलतियों से सीख लिया और क्या किया, बाद में मैंने अप, अपने अक्षर सुधारने का प्रयत्न किया, परंतु पके घड़े पर कहीं मिट्टी चढ़ सकती है क्या, है ना, है ना। तो इन्होंने ये बोला कि जब मुझे लगा कि मुझे अपनी राइटिंग सुधारनी चाहिए तो मैंने कोशिश तो किया, लेकिन यहाँ देखिए एक ये लाइन है कि परंतु पके घड़े पर कहीं मिट्टी चढ़ सकती है क्या, यह एक मुहावरा है। इसका मतलब है <clears throat> कि जो चीज़ निकल गई तो अब उस पर सुधार नहीं किया जा सकता है, बहुत प्रयास के बाद में भी सुधार नहीं किया जा सकता है। ठीक है, या तो एक और देखिए मुहावरा है जिसमें आप समझ सकते हैं, अब पछताए होत का जब चिड़िया चुग गई खेत, है ना। जब वक्त निकल गया तब पछताने से कोई फ़र्क नहीं, प्रयत्न आप कर रहे हैं उतना सुधार नहीं आएगा।
क्यों? क्योंकि जो सुधार आना चाहिए वो बचपन से ही प्रयास करना चाहिए, तभी आगे चलकर आप उसमें सिद्धहस्त होंगे। ठीक है, अगला पैराग्राफ, सुलेख शिक्षा का जरूरी अंग है। ठीक है, सुलेख का मतलब होता है अच्छा लिखना, शिक्षा का जरूरी अंग है। ठीक है, इसके लिए चित्रकारी सीखनी चाहिए। बालक जब चित्रकला सीखकर चित्र बना बनाना जान जाता है, तब यदि अक्षर लिखना सीखे तो उसके अक्षर मोती जैसे हो जाते हैं। अगर आप चित्र बनाइए, अगर अच्छे से आप चित्र बनाना जान जाएंगे तो आपके अक्षर भी सुंदर बनेंगे। अगला पैराग्राफ, मेरे संस्कृत शिक्षक काम लेने में बड़े सख्त थे, फारसी के शिक्षक नरम थे। विद्यार्थी आपस में बात भी, बातें भी करते कि फारसी शिक्षक बहुत सरल है। ठीक है, अब देखिए, अब ये अपने शिक्षकों के बारे में बता रहे हैं कि जो इनके संस्कृत के शिक्षक थे, शिक्षक का मतलब जाना है ना, टीचर, टीचर शिक्षक बोलते हैं, ये काम लेने में बड़े सख्त थे, मतलब सख्त टीचर थे। ठीक है, और जो फारसी के शिक्षक थे वे नरम थे या सज़ा कम देते थे। विद्यार्थी आपस में बातें करते कि फारसी के शिक्षक, विद्यार्थी भी फारसी के शिक्षक को अच्छा बताते थे। यह सुनकर मैं ललचाया और एक दिन फारसी की कक्षा में जा बैठा। यह देखकर संस्कृत शिक्षक ने मुझे बुलाया और समझाया, तुमको संस्कृत समझने में कोई कठिनाई हो तो मुझे बताओ। ठीक है, मैं तो विद्-, मैं तो सब विद्यार्थियों को अच्छी तरह संस्कृत पढ़ाना चाहता हूँ, आगे चलकर इसमें रस ही रस है। मतलब संस्कृत के शिक्षक ने, शिक्षक की समझ गए कि ये मुझे कठोर समझते हैं और मेरी कक्षा में नहीं बैठना चाहते हैं, है ना, और मेरी कक्षा छोड़कर ये फारसी शिक्षक की कक्षा लेना चाहते हैं। लेकिन उन्होंने संस्कृत का महत्व बताया कि अभी इसमें कठिनाइयाँ हैं, लेकिन आगे चलकर जब संस्कृत आपसे बनने लगेगी तो आपको बहुत मज़ा आएगा। जो इन्होंने ये कहा है ना, इसमें ये जो लाइन आप देख रहे हैं इसमें रस ही रस है। रस ही रस मतलब आगे चलकर बहुत मज़ा इसमें आने वाला है अगर आपको संस्कृत समझ में आने लगी तो। तुम मेरी कक्षा में आकर बैठो। ठीक है, मैं उन शिक्षक के प्रेम के कारण इनकार न कर सका। आज भी मैं उनका उपकार मानता हूँ, क्योंकि आगे चलकर मैंने समझा कि संस्कृत का अध्ययन आवश्यक है। तो संस्कृत आपकी बेसिक भाषा है, आधार भाषा है। ठीक है, इसको आपको ज़रूर समझना चाहिए, जिसके कि आपको भविष्य में कई सारे फ़ायदे मिलेंगे। आगे देखिए, मैं हाई स्कूल में मंदबुद्धि विद्यार्थी नहीं माना जाता था। मतलब पढ़ने लिखने, हाई स्कूल तक ये इनको पढ़ने लिखने में अच्छा माना। मंदबुद्धि मतलब जिसका, जिसकी कैचिंग पावर याददाश्त कम है, उसे हम बोलते हैं मंदबुद्धि, ठीक है। लेकिन जहाँ तक मुझे याद है, मुझे अपनी होशियारी पर कोई गर्व नहीं था। ये आपको देखिए संदेश भी देते जा रहे हैं हर बात के बाद में कि आप अगर होशियार हैं तो आपको अपने ऊपर जो है कि ज़्यादा गर्व नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसको संभाल कर रखना चाहिए, ज़्यादा शो ऑफ नहीं करना चाहिए, ज़्यादा दिखाना नहीं चाहिए, हमेशा बैलेंस रहना चाहिए। पुरस्कार या छात्रवृत्ति पाने पर मुझे आश्चर्य होता था, लेकिन अपने आचरण की मुझे बड़ी चिंता रहती थी, ठीक है। देखिए ये बताना चाह रहे हैं कि मेरा दिमाग अच्छा था, याददाश्त अच्छी थी, और इन सब हो, ये सब होने के बाद भी मुझे आचरण की, अपने आचरण की बहुत चिंता रहती थी, ठीक है, कि कहीं मैं ज़रूरत से ज़्यादा गर्व ना करूँ अपने ऊपर, मेरे हाथों कोई ऐसा काम ना हो जिसके लिए शिक्षक मुझे दंड दें, और ये वाला आचरण भी कि मेरे से कोई गलती ना हो, ठीक है, जिसके के लिए शिक्षक मुझे दंड दें, तो यह मेरे लिए असह्य था। असह्य मतलब जो सहा ना जा सके, ठीक है, मतलब उनको जो होमवर्क मिलता था उसको वक्त में करना, ठीक है, जो शिक्षक उन्हें जो कार्य देते थे उसे ठीक वक्त पर करना, ये सारी चीज़ें मतलब शिक्षकों को खुश रखते थे। मुझे याद है कि एक बार मुझे मार खानी पड़ी थी, ठीक है, मुझे मार का दुख ना था, पर मुझे दंड का पात्र समझा गया, इस बात का दुख था। यह बात पहली या दूसरी कक्षा की है। तो इन्होंने देखो बताया कि पहली या दूसरी कक्षा में जब ये पढ़ते थे तब इनको एक बार दंड मिला था, इन्होंने गलतियाँ की थी, ठीक है। अगला पैराग्राफ, दूसरी बात सातवीं कक्षा की है। दूसरी बात भी इनको शायद देखिए दंड मिला था। उस समय के हमारे हेड मास्टर है ना, कड़ा अनुशासन रखते थे, फिर भी वे विद्यार्थियों के प्रिय थे, ठीक। अब इन, इन्होंने अपने हेडमास्टर के बारे में बताया जो कि सातवीं कक्षा में जब ये थे तब की घटना है। वे स्वयं ठीक काम करते और दूसरों से भी ठीक काम लेते थे, पढ़ाते अच्छा थे। उन्होंने ऊपर की कक्षा के विद्यार्थियों के लिए व्यायाम और क्रिकेट अनिवार्य कर दिए, ठीक है। तो हेडमास्टर देखिए अनुशासन कड़ा था, थोड़े से कड़े स्वभाव के थे, लेकिन वो प्रिय थे क्योंकि वो लोगों का भला करते थे। विद्यार्थियों को इतनी समझ थी कि कौन उनका भला करता है, इसलिए विद्यार्थी उन्हें चाहते थे, ठीक है। लेकिन और उन्होंने सबके लिए व्यायाम और क्रिकेट अनिवार्य कर दिए थे क्योंकि छात्र खेले भी और स्वस्थ भी रहें शारीरिक रूप से, इसीलिए उन्होंने ऐसा किया था। अब गांधी जी के देखिए आगे बोलते हैं, मेरा मन इन चीज़ों में न लगता था। अनिवार्य होने के पहले तो मैं कभी व्यायाम करने, क्रिकेट या फुटबॉल खेलने गया ही नहीं था। ठीक है, वहाँ न जाने में मेरा संकोची स्वभाव भी एक कारण था, है ना। तो संकोच के कारण भी ये खेलने नहीं जाते थे, है ना। अब मैं यह देखता हूँ कि ये व्यायाम के प्रति यह अरुचि मेरी गलती थी। उस समय मेरे मन में यह गलत विचार घर किए हुए था कि व्यायाम का शिक्षण से कोई संबंध नहीं है। अब देखिए इनके मन में दूसरा गलत विचार भी था। ये जो एक शब्द, एक देखिए जो मुहावरा है, घर किए हुए था। घर किए हुए था का मतलब है विचार घर किए हुए था। इसका मतलब है कि आपके मन में जगह बनाकर रखना, कोई भी अच्छी चीज़ के लिए या कोई भी बुरी चीज़ के लिए, ठीक है, उस आपके मन में वो गलत विचार या धारणा बनी रहना, इसे हम बोलते हैं घर किए रहना, ठीक है। तो इनके दिमाग में क्या एक गलत विचार था कि व्यायाम का शिक्षा से कोई संबंध नहीं है, जो कि इन्हें बाद में समझ आ गया। तो क्या समझ में आ गया कि पढ़ने के साथ साथ व्यायाम करना भी ज़रूरी है, ठीक है। तो ये देखिए आपको संदेश भी देते जा रहे हैं कि पढ़ने के साथ में व्यायाम करना और गेम्स खेलना। गेम्स का मतलब आउटडोर गेम्स, जिसमें कि शारीरिक मेहनत लगे, पसीना बहे, जिससे कि आपका शरीर स्वस्थ रहे, ठीक है। इंडोर गेम्स के लिए इन्होंने या मोबाइल के लिए, मोबाइल गेम्स के लिए इन्होंने कोई भी बात नहीं बोली है। इन, इनका सारा नज़रिया, सारी बात आउटडोर गेम्स के लिए है। कि आगे क्या बोलते हैं, व्यायाम में अरुचि का दूसरा कारण था पिताजी की सेवा करने की तीव्र इच्छा, ठीक है। अब देखिए ये जो अरुचि है, अरुचि का मतलब होता है वह चीज़ पसंद ना होना, उस चीज़ में रुचि ना होना, ठीक है, उसे हम बोलते हैं अरुचि। तो उन्हें व्यायाम पसंद इसलिए नहीं था क्योंकि उनको अपने पिताजी की सेवा करना था, तो वह वो वाला व्यायाम का समय वो अपने पिताजी की सेवा में देना चाहते थे। स्कूल बंद होते ही तुरंत घर जाकर उनकी सेवा में लग जाता, ठीक है, मतलब अपने पिताजी की सेवा करते थे। अब व्यायाम से इस सेवा में विघ्न पड़ने लगा, मतलब वह जो समय ये अपने पिताजी की सेवा में देते थे उसमें काफ़ी सारा समय व्यायाम में ही जाने लगा। मैंने पिताजी की सेवा के लिए व्यायाम से छुटकारा पाने का प्रार्थना पत्र भी दिया, पर हेडमास्टर साहब कहाँ छोड़ने वाले थे। क्यों? क्योंकि हेडमास्टर साहब तो अनुशासन वाले थे और उनका अनुशासन कड़ा था।
अब देखिए क्या होता है, एक शनिवार को स्कूल सवेरे का था, शाम को चार बजे व्यायाम के लिए जाना था, ठीक है। मेरे पास घड़ी ना थी, आकाश में बादल थे। उस दिन का वर्णन कर रहे हैं वो शनिवार के दिन का। इससे समय का पता नहीं चला। किससे नहीं पता चला? क्योंकि आकाश में बादल थे, धूप नहीं थी, इसीलिए इनको समय का पता नहीं चला। बादलों से धोखा खा गया। जब पहुंचा तो सब जा चुके थे। अब देखिए दूसरे दिन मुझसे कारण पूछा गया। मैंने जो बात थी बता दी, उन्होंने उसे नहीं माना और मुझे एक या दो आना। ये क्या है? एक या दो आना, है ना? एक या दो आना क्या है? ये एक राशि है। उस वक्त जैसे आज के समय में रुपए चलता है तो उस वक्त आना चलता था। ये रुपए की छोटी राशि है, जैसे एक रुपए में जो है कि सोलह आने होते हैं, ठीक है। तो आना ये रुपए हैं, उसके बारे में बोल रहे हैं। तो इन्हें क्या दंड देना पड़ा था, मतलब फ़ाइन जो आप बोलते हो, तो इन्हें एक या दो आना शायद फ़ाइन भरनी पड़ी थी, ठीक है। मैं झूठा बना, फ़ाइन भी भरा, मुझे झूठा भी बना, क्यों क्योंकि मेरे मेरे ऊपर किसी ने विश्वास ही नहीं किया कि तुम्हें टाइम का कोई खबर ही नहीं था। मुझे भारी दुख हुआ। इन सब चीज़ों से वे चिढ़ते थे, वही वही चीज़ें हो गई, इससे उन्हें बहुत दुख हुआ। मैं झूठा नहीं हूँ, ये सिद्ध कैसे करूँ, ठीक है। उप, कोई उपाय ना था, मैं मन मार कर रह गया। ये देखिए जो मन मार कर रह गया, ये भी एक तरह का मुहावरा है। मन मार कर रहना मतलब कोई उपाय ना रहना। मतलब मुझे मालूम है कि मैं गलत नहीं हूँ, लेकिन मैं बता नहीं सकता सामने वाले को, किस तरीके से बताऊँ कि मैं सही हूँ, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, जब कोई उपाय मेरे सामने नहीं रह गया अपने आप को सही सिद्ध करने का, तो मैं बाद में रोया, ठीक है। और बाद में समझा कि सच बोलने वाले को भी असावधान नहीं रहना चाहिए। बाद में इन सब घटनाओं के कारण इनको क्या समझ में आया कि जो सच भी बोलता है उसको भी, है ना, हमेशा सावधान रहनी चाहिए, गलतियाँ नहीं करनी चाहिए, नहीं तो कई बार इस तरह से हालात बन जाते हैं। तो आपको कहानी से देखिए क्या सीखने को मिला कि हमें अपने शिक्षकों के प्रति आदर भावना रखनी चाहिए और अनुशासन में रहते हुए है ना? विद्या अध्ययन करनी चाहिए या पढ़ना चाहिए, अनुशासन में रहना चाहिए, शिक्षकों का आदर करना चाहिए। साथ ही सुलेख पर ध्यान देना चाहिए। सुलेख मतलब अच्छी राइटिंग पर ध्यान रखना चाहिए और स्कूल की पा, पाठ्य सहगामी क्रियाओं खेलकूद में भी भाग लेना चाहिए। ठीक? तो आपको ये सारी आ, इस कहानी से सीख मिलती है। ठीक है? धन्यवाद।